Hello friends, welcome back to my channel car hacker. आज हम बात करने वाले हैं the all new Honda City fifth generation के बारे में। तो दोस्तों काफ़ी कुछ सुनने को मिल रहा है, गाड़ी 9 लाख यूनिट क्रॉस कर चुकी है अब तक एंड 15 जुलाई 2020 को ये गाड़ी लॉन्च हो गई थी मार्केट में, उसके बाद काफ़ी डिमांड में है। तो देख लेते हैं इसमें क्या क्या नए फीचर्स दिए हुए हैं। तो दोस्तों वीडियो के साथ बने रहना, वीडियो पसंद आई तो लाइक एंड नहीं पसंद है तो डिसलाइक कर लेना। तो देख लेते हैं क्या क्या नए फीचर्स हैं। तो दोस्तों कुछ इस तरीके का आपको फ्रंट लुक देखने को मिलने वाला है new Honda City fifth generation में। एंड यहाँ पे आपको क्रोम सिग्नेचर ग्रिल के साथ साथ होंडा का लोगो देखने को मिल जाता है। उसी के नीचे आपको एयर सर्कुलेशन के लिए रेडिएटर ग्रिल देखने को मिल जाती है। एंड उसी के नीचे आपको काफ़ी अट्रैक्टिव फ्रंट बम्पर देखने को मिलता है। एंड साथ के साथ यहाँ पे कॉर्नर्स में आपको ब्लैक फिनिश दी हुई है जो कि इसके लुक को काफ़ी इन्हेंस कर देती है। एंड यहाँ पे बात कर लेते हैं आपको हेडलाइट्स के ऊपर क्रोम फिनिश देखने को मिल जाती है। और जो दोस्तों मेन पॉइंट ये है कि जो इसकी नाइन एलिमेंट हेडलाइट्स हैं वो आपको ऑटो हेडलाइट्स साथ के साथ follow me home lamp and lead me to vehicle के साथ प्रोवाइड की जाती हैं। एंड उसी के साथ यहाँ पे आपको एलईडी फॉग लैम्प्स भी देखने को मिलते हैं जो कि इसके लुक को काफ़ी हद तक इनहेंस कर देते हैं। और दोस्तों यहाँ पे आपको टर्न इंडिकेटर्स भी डीआरएल शेप में देखने को मिल जाते हैं जस्ट हेडलाइट के नीचे। तो ओवरलुक काफ़ी अच्छा लग रहा है गाड़ी का। चलिए देख लेते हैं इसकी साइड प्रोफाइल। तो दोस्तों कुछ इस तरीके की साइड प्रोफाइल आपको मिलने वाली है new Honda City fifth generation के अंदर। अपने सेगमेंट में सबसे ज़्यादा लेंथ रखती है गाड़ी, डायमेंशंस पहले से काफ़ी चेंज है। बात कर लेते हैं टायर प्रोफाइल की तो one eighty five fifty five R sixteen diamond cut dual tone alloy wheel देखने को मिल जाता है। एंड बात कर लेते हैं विंग्स की तो यहाँ पे आपको टर्न इंडिकेटर्स देखने को मिल जाता है विंग्स के ऊपर। एंड साथ के साथ यहाँ पे आपको ब्लाइंड स्पॉट कैमरा देखने को मिल जाता है जो ओनली ऑन को ड्राइवर साइड मिलता है, राइट ड्राइवर साइड में हमें प्रोवाइड नहीं किया गया। एंड ये काफ़ी हेल्पफुल रहता है हाईवे पे जब हम लेन चेंज करते हैं एंड या फिर टाइट पार्किंग स्लॉट पे हम पार्क करते हैं अपनी गाड़ी को। यहाँ पे आपको रिक्वेस्ट सेंसर्स के साथ स्मार्ट कीलेस एंट्री देखने को मिल जाती है। यहाँ पे हमें बटन भी प्रेस करने की जरूरत नहीं है, जस्ट आप जैसे हैंडल्स के अंदर हाथ ले जाएंगे तो ऑटोमेटिकली गाड़ी अनलॉक हो जाती है। और दोस्तों यहाँ पे हमें जो चारों डोर हैंडल्स हैं वो क्रोम फिनिश के साथ देखने को मिल जाते हैं जो कि इसके आउटर लुक को काफ़ी हद तक इनहेंस कर देते हैं। एंड यहाँ पे हमें 40 लीटर फुल टैंक कैपेसिटी देखने को मिल जाती है। और जो आप साइड प्रोफाइल देख रहे हैं वो काफ़ी ही डैशिंग एंड इंटरेस्टिंग लग रही है। दोस्तों बात कर लेते हैं गाड़ी के डायमेंशन की तो यहाँ पे हमें four five four nine M M length, one double seven eight M M width and one four eight nine M M height देखने को मिल जाती है। गाड़ी की wheel base two six double zero M M देखने को मिल जाता है। टर्निंग रेडियस 5.3 mm देखने को मिलता है हमें। एंड ब्रेक की बात करते हैं तो फ्रंट में डिस्क एंड रियर में ड्रम देखने को मिल जाते हैं। एंड दोस्तों ग्राउंड क्लियरेंस की बात कर लेते हैं तो 165 mm हमें ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिल जाता है। दोस्तों रियर की बात कर लें तो आपको काफ़ी स्टनिंग लुक देखने को मिल जाता है with G shaped LED tail lamps with uniform edge light के साथ जो कि काफ़ी इनहेंस कर देता है इसके लुक को। एंड साथ के साथ यहाँ सिटी की बैजिंग देखने को मिल जाती है, होंडा का लोगो देखने को मिल जाता है आपको। एंड नीचे की तरफ आपको rear parking camera with guideline देखने को मिल जाती है। एंड साथ के साथ यहाँ पर मैग्नेटिक बटन बूट ओपन के लिए देखने को मिलता है। यहाँ पे पार्किंग सेंसर्स के साथ साथ रियर रिफ्लेक्टर्स देखने को मिल जाते हैं।
आईवीटी की बैजिंग देखने को मिल जाती है जो कि पेट्रोल वेरिएंट है तो आईवी टेक एंड डीजल होता तो आईडी टेक एंड यहाँ पे जी एक्स की आपको बैजिंग के साथ यहाँ पे ब्लैक पेन फिनिश देखने को मिल जाता है रियर टेल लैम्प्स के साथ, जो कि बहुत ही बेहतरीन लगता है रियर से। दोस्तों बात कर लेते हैं बूट की, तो यहाँ पे हमें स्मार्ट की के अंदर ही ऑप्शन मिल जाता है बूट ओपन करने के लिए। थोड़ा सा प्रेस करेंगे तो वहाँ हमारी बूट ओपन हो जाती है एंड साथ के साथ हम यहाँ से भी अपनी बूट ओपन कर सकते हैं मैग्नेटिक बटन प्रेस करके। एंड यहाँ हमें मिल जाती है हेलोजन लाइट्स। बताया जा रहा है कि पहले एलईडी मिलती थी एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं अच्छा खासा 506 लीटर का हमें बूट स्पेस प्रोवाइड किया जाता है new Honda City fifth generation के अंदर। एंड यहाँ पे हमें कोई हुक्स वगैरह प्रोवाइड नहीं होते, बट हमें लगेज लैंप प्रोवाइड ज़रूर होता है, वो मैं आपको बताऊँगा कहाँ पर। दोस्तों एक नज़र डाल लेते हैं स्पेयर व्हील पे, तो यहाँ पे आपको फुल साइज़ सिक्सटीन इंचेस का अलॉय के साथ आपको स्पेयर व्हील देखने को मिलता है। कोई कॉस्ट कटिंग नहीं की गई है होंडा की तरफ से इसमें। साथ के साथ ब्रिजस्टोन का आपको टायर भी देखने को मिलता है। एंड यहाँ पे हमें कुछ टूल्स देखने को मिल जाते हैं और आप यहाँ पे देखोगे कुछ पाउचेस हमें देखने को मिलते हैं। एंड लगेज लैम्प की बात करते हैं तो हमें इस साइड लगेज लैम्प प्रोवाइड किया जाता है। और दोस्तों जो इसके बूट को एक कवर अप दिया हुआ है वो काफ़ी अप मार्केट लगता है देखने में। और दोस्तों यहाँ पे आपको मिल जाती है smart keyless entry with request sensor के साथ। क्रोम डोर हैंडल्स आप देख सकते हैं चारों डोर्स पे आपको प्रोवाइड किए जाते हैं। बात कर लेते हैं इंटीरियर के, तो डुअल टोन इंटीरियर आपको देखने को मिलता है, काफ़ी बेहतरीन प्रीमियम लुक देता है इस गाड़ी को अपने सेगमेंट में। एंड आप देख सकते हैं लेदर फिनिश का काफ़ी यूज़ किया गया है डोर हैंडल्स पे एंड इंटीरियर में। एंड यहाँ पे आपको वाइट स्टिचिंग भी देखने को मिल जाती है। यहाँ पे बात कर लेते हैं आपको auto up and down window का ऑप्शन मिल जाता है, वो भी चार विंडोज़ के साथ। यहाँ पे आपको electronical adjustable outside mirrors and साथ के साथ आपको यहाँ पे ऑटो फोल्डेबल भी देखने को मिल जाते हैं। राइट एंड लेफ्ट आप इन्हें अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको मिल जाता है ट्विटर का ऑप्शन देखने के लिए, जो कि काफ़ी अच्छी साउंड प्रोवाइड करने वाले हैं। एंड यहाँ पे आपको क्रोम देखने को मिल जाती है डोर हैंडल्स पे। यहाँ पे आपको लॉक एंड अनलॉक का ऑप्शन देखने को मिलता है। यहाँ पे कुछ स्पेस मिलता है हमें बॉटल रखने के लिए एंड यहाँ पे स्पीकर ऑप्शन हमें प्रोवाइड किया जाता है। एंड साथ के साथ दोस्तों जो यहाँ पे एलिमेंट्स यूज़ किए गए इंटीरियर में वो काफ़ी टॉप क्वालिटी के एंड इस गाड़ी को काफ़ी प्रीमियम बना देते हैं अपने सेगमेंट में। आपको काफ़ी सॉफ्ट टच फील होने वाला है इस गाड़ी के अंदर। एंड दोस्तों आपको कैबिन कैसा लगा तो मेरे को कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। दोस्तों यहाँ पे हमें देखने को मिल जाता है सेमी डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, जो कि वेलकम फंक्शन के साथ मिलता है। काफ़ी बेहतरीन लगता है देखने में। आप देखोगे इस लेफ्ट हैंड साइड आपको डिजिटली देखने को मिलेगा एंड राइट हैंड साइड आप देखोगे एनालॉग मीटर देखने को मिलेगा। एंड यहाँ से आप एडजस्ट भी कर सकते हो, आपको आरपीएम मीटर रखना है या फिर टैकोमीटर रखना है। एंड साथ के साथ यहाँ पे आपको काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड होने वाली है। यहाँ पे आपको इंस्ट्रूमेंट कंट्रोल्स देखने को मिल जाते हैं, होंडा का लोगो एंड यहाँ पे क्रूज कंट्रोल देखने को मिलता है। यहाँ पे आपको सिल्वर फिनिश देखने को मिल जाती है जो काफ़ी एनहांस कर देती है इसके स्टीयरिंग लुक को। लेदर वेब आपका स्टीयरिंग रहने वाला है इस गाड़ी के अंदर। एंड यहाँ बात कर लेते हैं आपको पैडल शिफ्ट भी देखने को मिल जाते हैं जो कि इसके ड्राइविंग परफॉर्मेंस को और भी इनहेंस कर देते हैं। दोस्तों यहाँ पे आपको स्टीयरिंग टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक देखने को मिलने वाला है। एंड जो आप वाइपर कंट्रोल के साथ बटन देख रहे हैं गोल सा प्लस माइनस का, वो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की लाइटिंग को कंट्रोल करने के लिए। एंड यहाँ पे आपको पुश स्टार्ट बटन देखने को मिल जाता है।
दोस्तों बात कर लेते हैं इंफोटेनमेंट सिस्टम की। तो यहाँ पे आपको advance 8 inch touch screen display देखने को मिल जाता है with four speaker and four tweeters के साथ, जो कि आपको टॉप एंड वेरिएंट्स में प्रोवाइड होते हैं। एंड यहाँ पे जो कनेक्टिविटी है वो काफ़ी बेहतर है। यहाँ पे आपको Bluetooth controls, Apple CarPlay, Android Auto के साथ साथ यहाँ पे आपको सेंसिटिविटी जो मिलती है वो काफ़ी बेहतरीन है। एंड यहाँ आप देख सकते हैं इसे हम मैनुअली भी कंट्रोल कर सकते हैं। एंड यहाँ पे आपको auto climate controls with smart elements के साथ आपको देखने को मिलता है। आप देख सकते हैं जो व्यू है काफ़ी बेहतरीन लग रहा है। एंड यहाँ से हम इसे मैनुअली भी कंट्रोल कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे हमें दो यूएसबी के सॉकेट साथ के ट्वेल्व वोल्ट का आउटलेट देखने को मिल जाता है। आप देखेंगे तो ये ऊपर हमें इल्यूमिनेशन भी प्रोवाइड की गई है। एंड यहाँ पे कुछ स्पेस देखने को मिल जाता है फ़ोन वगैरह रखने के लिए। एंड यहाँ से हम इसे ईजिली मैनेज कर सकते हैं। एंड यहाँ हमें ट्विन कप होल्डर देखने को मिलते हैं। एंड सेवन सी वी टी हमें ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन देखने को मिल जाता है। एंड यहाँ पे इकोन का भी ऑप्शन मिलता है जिससे कि हमें माइलेज काफ़ी बेहतर मिलने वाली है। एंड यहाँ पे हमें लेदर फिनिश देखने को मिल जाती है सेंटर कंसोल पे, जो कि इसके लुक को काफ़ी इनहेंस कर देती है। दोस्तों हमें आर्मरेस्ट देखने को मिल जाता है अच्छा खासा वाइड एंड सॉफ्ट टच के साथ विद वाइड स्टिचिंग। एंड यहाँ पे अच्छा खासा स्टोरेज हमें देखने को मिल जाता है। दोस्तों यहाँ पे हमें कुछ वुडन टाइप फिनिश देखने को मिल जाती है। एंड उसी के नीचे सॉफ्ट लेदर फिनिश देखने को मिलती है वाइट स्टिचिंग के साथ। बात कर लेते हैं ग्लो बॉक्स की, तो अच्छा खासा हमें स्पेस देखने को मिल जाता है ग्लो बॉक्स के अंदर। आप देख सकते हैं ऑलरेडी बुक्स वगैरह and kits, first aid kit वगैरह रखी हुई हैं। आप देख सकते हैं ठीक ठाक स्पेस हमें देखने को मिल जाता है। एंड बात करते हैं फ्रंट डैशबोर्ड की, तो यहाँ पे हमें ब्लैक फिनिश के साथ हार्ड टच में डैशबोर्ड देखने को मिलता है। दोस्तों कुछ इस प्रकार का साइड व्यू रहने वाला है हमारी इस गाड़ी के अंदर। एंड बात कर लेते हैं सीट के, तो यहाँ पे काफ़ी बेहतर कुशनिंग के साथ leather finish with bucket type seat हमें प्रोवाइड की जाती हैं, जो कि हमारे कंफर्ट को और भी इन्हेंस कर देती हैं ड्राइविंग टाइम पे। एंड यहाँ पे हमें एडजस्टेबल हेडरेस्ट देखने को मिलता है, जो कि ओनली ऑन हमें फ्रंट में प्रोवाइड किया जाता है। दोस्तों एक नज़र डाल लेते हैं इसके रियर व्यू कैमरे पे। तो जैसे कि मैंने एडजस्ट कर लिया है, तो यहाँ पे कुछ और बेहतर क्वालिटी हो सकती थी रियर कैमरे व्यू की, बट कोई इशू नहीं। यहाँ पे हमें थ्री व्यू देखने को मिल जाते हैं, यहाँ से आप एडजस्ट कर सकते हैं स्क्रीन में से। और दोस्तों यहाँ पे आपको मिलने वाली है smart sunroof, only single touch के साथ ये ओपन हो जाती है, आप देख सकते हैं। एंड ओनली सिंगल टच के साथ ये क्लोज हो जाती है। एंड यहाँ से आप देखेंगे बटन प्रेस करूँगा तो मैं वेंटिलेशन के लिए भी आपको यहाँ पे ऑप्शन दिया जाता है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। तो ये काफ़ी प्लस पॉइंट दिया हुआ है इस गाड़ी के अंदर। दोस्तों इस गाड़ी के अंदर आपके कंफर्ट एंड कन्वीनियंस का पूरा ध्यान रखा गया है। जैसे कि आप देख सकते हैं आपको हाइट एडजस्टेबल ड्राइवर सीट देखने को मिलती है एंड आगे से भी इसे मैनुअली एडजस्ट कर सकते हैं। थाई सपोर्ट काफ़ी बेहतर दिया गया है सीट का, जिससे कि आपको लॉन्ग टर्म में इनकन्वीनियंस देखने को ना मिले। एंड दोस्तों बात कर लेते हैं इसके स्मार्ट कनेक्टिविटी की, तो आपको होंडा कनेक्ट देखने को मिलता है इस गाड़ी के अंदर, जिससे कि आप गाड़ी से बाहर फ़ोन के थ्रू अपनी गाड़ी ऑन एंड ऑफ कर सकते हैं, जो मैं फीचर आपको ड्राइविंग टेस्ट में बताऊँगा।
दोस्तों बात कर लेते हैं रियर के, तो यहाँ पे आपको क्रोम डोर हैंडल के साथ साथ डुअल टोन इंटीरियर प्रोवाइड किया जाता है एंड काफ़ी लेदर फिनिश का यहाँ पे यूज़ किया गया है पूरी गाड़ी के अंदर, जो कि इसे काफ़ी प्रीमियम बनाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं smart power window, bottle holder का space, speaker with tweeters and कुछ इस तरीके का व्यू होने वाला है आपका रियर साइड से। तो देख लेते हैं गाड़ी कितनी स्पेशियस है, चलिए चेक कर लेते हैं। दोस्तों इन करने में तो कोई इशू नहीं हुआ विद कैमरा। एंड यहाँ पे आप देखते हैं तो यहाँ पे कुछ पॉकेट आपको देखने को मिल जाती हैं। लेग रूम काफ़ी अच्छा है गाड़ी का, shoulder room and head room भी काफ़ी बेहतर मिलने वाला है आपको इस गाड़ी के अंदर। यहाँ पे आपको दो फ़ोन रखने के लिए कुछ स्मार्ट पॉकेट भी अवेलेबल कराई जाती हैं। दोस्तों यहाँ पे आपको रियर एसी वेंट के साथ ट्विन पावर आउटलेट देखने को मिल जाते हैं। आपके कंफर्ट का काफ़ी ध्यान रखा गया है इस गाड़ी के अंदर। बात कर लेते हैं पॉकेट जो आपको दी हुई हैं, यहाँ पे स्मार्ट पॉकेट दी हुई हैं, जैसे कि एक तो बड़ी पॉकेट आप देख रहे हैं और उसके साथ दो स्मार्ट पॉकेट जिसमें आप अपने ईजिली फ़ोन वगैरह कुछ भी मैनेज कर सकते हैं। ये आप व्यू है सनरूफ के साथ, असली सनरूफ का जो व्यू आता है वो रियर से ही आता है। एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं स्मार्ट रीडिंग लैंप्स आपको देखने को मिलेंगे जो कि प्योर एलईडी में है। और दोस्तों आपको इस गाड़ी में काफ़ी बेहतर कंफर्ट देखने को मिलने वाला है, क्योंकि जो इसकी बैक सीट्स हैं काफ़ी कुशनिंग है एंड आप देख सकते हैं इसमें साइड में भी आपको कुशन प्रोवाइड किए जाते हैं जो कि किसी भी सेडान में ऑफर नहीं किए जाते, जो कि हाई एंड की सेडान होती हैं उन्हीं में ही इस तरीके के आपको कंफर्ट देखने को मिलता है। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको कप होल्डर्स के साथ काफ़ी अच्छा खासा आर्मरेस्ट देखने को मिलता है। और दोस्तों जो एक पॉइंट मेरे को लगा वो यहाँ पे हमें रियर जो हेडरेस्ट है वो एडजस्टेबल नहीं मिलते रियर सीट्स के, जो कि पहले वाली Honda City जो आती थी टॉप वेरिएंट उनमें हमें मिलते थे, बट इसमें नहीं मिलते। एंड यहाँ पे आपको रियर सन शेड का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जैसे कि आप यहाँ से ईजिली एडजस्ट कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं यहाँ पे ये एडजस्ट हो जाते हैं एंड यहाँ से ईजिली ये मैनेज आप कर सकते हो। दोस्तों कुछ इस तरीके का भी आपको मिलने वाला है विद रियर स्टॉप लैम्प्स के साथ। दोस्तों बात कर लेते हैं इस गाड़ी की सेफ्टी की, तो यहाँ पे एशियन एनकैप में ये फाइव स्टार रेटिंग ऑलरेडी गाड़ी ले चुकी है and six air bags, auto headlamps, auto dimming IRVM, LED front fog lamps, walk away auto lock, ISOFIX child seat anchorage, rear view camera with guidelines, ABS, EBD and brake assist, vehicle stability control and ESP and traction control के साथ इसमें गाड़ी में आपको बहुत सारे सेफ्टी फीचर्स मिलने वाले हैं। एंड कैबिन नॉइस कैंसलेशन के लिए इसमें काफ़ी सारे एलिमेंट्स यूज़ करे गए हैं। दोस्तों कुछ इस तरीके से स्मार्ट की प्रोवाइड होती है जिसमें कि lock, unlock, remote and AC start and boot open के लिए ऑप्शन मिल जाता है। अगर हम इन्हें लॉन्ग प्रेस करते हैं अनलॉक एंड लॉक के ऑप्शन को, तो हमारे सारे जो विंडोज़ एंड सनरूफ है वो ओपन हो जाती है। दोस्तों बात कर लेते हैं इस गाड़ी के इंजन ऑप्शन के, तो यहाँ पे हमें 1.5 लीटर पेट्रोल एंड 1.5 लीटर डीजल दो ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। ये हमारे सामने जो वेरिएंट है ये XZ CVT top end variant खड़ा हुआ है, जो कि 121 PS power generate करता है 6600 RPM पे एंड 145 NM का टॉर्क जनरेट करता है 4300 RPM पे। दोस्तों ये पेट्रोल वर्जन है, यहाँ पे हमें सेवन गियर मिलते हैं सीवीटी में एंड सिक्स गियर मिलते हैं मैनुअल ट्रांसमिशन में।
दोस्तों बात कर लेते हैं इस गाड़ी के प्राइस के, तो ये आपको एक्स शोरूम पड़ने वाला है चौदह लाख पचास हज़ार नौ सौ का। एंड ऑन रोड की बात करते हैं तो यहाँ पे हरियाणा में आपको सोलह लाख छियासठ हज़ार छः सौ छियासी के आसपास पड़ेगा। बट दोस्तों स्टेट वाइज का फ़र्क रहेगा, ये मैं आपको क्लियर पहले ही क्लियर कर देता हूँ। कलर ऑप्शन की बात करते हैं तो यहाँ पे आपको radiant red, golden brown, lunar silver, modern steel and platinum white colour देखने को मिल जाएंगे। तो दोस्तों कुछ इस तरीके का भी आपको मिलने वाला है इग्निशन ऑन करने के बाद। दोस्तों यहाँ पे हमें नाइन एलिमेंट्स एलईडी हेडलैम्प देखने को मिलते हैं। इसमें जो सिक्स एलिमेंट्स है वो लो बीम पे रहते हैं एंड जो तीन एलिमेंट्स है वो हाई बीम पे रहते हैं। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई है तो लाइक तो बनता है एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। एंड दोस्तों कोई भी अगर सजेशन हो तो कमेंट बॉक्स में देना ना भूलना। ऐसे ही आपसे मिलता रहूँगा नई नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।